Hello students, I hope you all are fit and fine. We are back with a new video of chapter number 6 electromagnetic induction. पिछले वीडियो में हमने देखा था मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में और फैराडेज एक्सपेरिमेंट। electromagnetic induction के बारे में हम देखें क्या होता है कि when a magnetic field is variable, मतलब मैग्नेटिक फील्ड जो है वो चेंज होती रहती है, उसकी वजह से एक ईएमएफ प्रोड्यूस होता है और इसे ही हम कहते हैं electromagnetic induction. मतलब वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड, जैसा कि हमने फैराडेज एक्सपेरिमेंट में देखा था। आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि यहाँ पर अगर किसी भी मैग्नेट को आप वेरी कर रहे हैं, मतलब कि उसकी प्लेस को अगर चेंज कर रहे हैं, तो क्या होगा कि इस तरह से अगर किसी कॉइल में कोई नया ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाता है जो कि हम गैल्वेनोमीटर की हेल्प से डिटेक्ट कर सकते हैं, वो क्या होगा आपका electromagnetic induction. So let us study about Faraday's law of electromagnetic induction. Let's see the Faraday's law of electromagnetic induction. Faraday ने क्या लॉ दिया है देखें हम। Whenever the magnetic flux linked with a coil changes, जब भी कोई मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, an EMF is induced in the coil, मतलब कि किसी भी कॉइल में से अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। This is the phenomena called the electromagnetic induction. ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि फैराडे ने दो लॉज दिए थे इससे रिलेटेड। क्या कहें, whenever there is a change in magnetic flux linked with a conductor, an EMF is induced. The induced EMF lasts so long as there is a change in magnetic flux cut by the conductor. मतलब कि electromagnetic induction के लॉ के अकॉर्डिंग जब भी फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगा। अब ये ईएमएफ कब तक चलेगा? जब तक कि मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होता रहेगा। If the magnetic flux increases, the current is induced in reverse direction. मतलब कि अगर मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है तो जो इंड्यूस्ड करंट होगा वो रिवर्स डायरेक्शन में होगा। And if the magnetic flux decreases, the current is induced in the same direction. मतलब कि अगर मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज हो रहा है तो जो इंड्यूस्ड करंट है वो सेम डायरेक्शन में होगा। यहाँ पर जो फर्स्ट लॉ है ये आपको करंट की डायरेक्शन के बारे में बता रहा है। सबसे पहले क्या कहा कि अगर किसी भी कॉइल में या किसी भी कंडक्टर में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो एक ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा है। ठीक है, अब हम बता रहे हैं कि ये ईएमएफ कब तक रहेगा, जब तक कि मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता रहेगा। फ्लक्स में चेंज का मतलब यह है कि या तो वो इंक्रीज होगा या वो डिक्रीज होगा।
अब ये बता रहे हैं कि अगर फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है तो करंट की डायरेक्शन रिवर्स रहेगी, अगर फ्लक्स डिक्रीज हो रहा है तो करंट की डायरेक्शन सेम रहेगी। So this was the first law. Second law में आइए देखते हैं क्या बताते हैं। The magnitude of the EMF induced is directly proportional to the rate of change of magnetic flux cut by the conductor. मतलब ये क्या होगा कि जितना ईएमएफ इंड्यूस होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा कि जितना मैग्नेटिक फ्लक्स इसमें चेंज हो रहा है। सिंपल सी चीज़ है, मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से ही तो ये इंड्यूस करंट जनरेट हो रहा था, तो इसका मतलब ये हुआ कि जितना फ्लक्स होगा उतना ही करंट इसके अंदर इंड्यूस होगा, ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। आइए देखें कि मैथमेटिकली हम इसको किस तरह से बता सकते हैं। First, if the initial magnetic flux linked with the closed circuit is phi one, ठीक है, मतलब इनिशियल जो फ्लक्स था वो हमने कह दिया कि फाई वन वेबर है। आफ्टर टाइम डी टी, मतलब डी टी समय के बाद क्या होगा, उसमें कुछ चेंज होंगे और at and it changes at a uniform rate to phi two weber, मतलब कि उसके रेट ऑफ चेंज क्या हो रही है, फाई टू। इनिशियल जो है वो फाई वन है और चेंज होने के बाद वो किस तरह से हो जाएगा, फाई टू बनेगा। Now rate of change of magnetic flux, rate of change क्या होगी, phi two minus phi one, D T समय में चेंज हो रहा है इसलिए डी टी हुआ। हमने इसको इस तरह से लिखेंगे d phi by d t weber per second. Now according to Faraday second law, second law में हमने पढ़ा था कि जितना भी फ्लक्स चेंज होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, current, total current EMF induced के प्रोपोर्शनल होगा। यहाँ हम देखें E is proportional to d phi by d t, और हमने क्या बताया कि E is equals to minus d phi by d t. अब देखें यहाँ पर कि माइनस साइन क्यों लगा है। एसआई सिस्टम में जो आपको वन कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है यहाँ पर हमने हटाया तो वन मिला था। The negative sign here shows that the induced EMF always opposes the change in the magnetic flux. मतलब कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से ईएमएफ इंड्यूस होगा वो हमेशा अपोज करेगा, इसलिए हमने यहाँ पर माइनस साइन का यूज किया है। Now let's see the self induction. Self induction क्या होता है? जैसा अभी हमने पढ़ा था electromagnetic induction, मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा था, उसको हमने कहा electromagnetic induction. यहाँ पर हमको पढ़ना है self induction. आपको नाम से समझ में आ रहा होगा कि इंडक्शन मतलब कि कोई करंट इंड्यूस होगा, लेकिन क्या होगा, सेल्फ इंड्यूस होगा, मतलब उसकी खुद की वजह से होगा। तो आइए देखें कि क्या हो रहा है। Whenever there is a change in own current in a circuit or coil, मतलब क्या बता रहे हैं कि अगर किसी सर्किट या कॉइल में करंट फ्लो होता है और वो खुद के ही करंट में चेंज पाता है, ठीक है, किस तरह से चेंज होगा उसका खुद का करंट देखें।
There is change in the own number of magnetic field lines passing through the circuit or coil and EMF is induced in the circuit or coil itself. This phenomena is called self induction. मतलब क्या हो रहा है कि अगर किसी सर्किट या कॉइल में उसके मेन करंट की जगह कोई और करंट फ्लो होने लगे, मतलब उसका जो ईएमएफ है वो चेंज होने लगे, तो उसको हम कहेंगे self induction. See, we have read that when current flows in a coil, a magnetic field is produced around it. जैसे हमने पढ़ा कि अगर किसी भी कॉइल में करंट फ्लो होगा तो उसके अराउंड क्या जनरेट होगी, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगी। Then it the intensity of which is proportional to the current flowing in the coil. और इस मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी कितनी होगी, उस कॉइल में फ्लो होने वाले करंट के प्रोपोर्शनल होगी। Thus, if the current flowing in the coil is changed, the intensity of magnetic field produced by the coil also changes. मतलब क्या हो रहा है कि अगर उस कॉइल में फ्लो होने वाले करंट में कोई चेंज आएगा तो उसकी मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी भी चेंज होगी। अब due to which the magnetic flux linked with the coil itself changes. मतलब क्या हुआ कि अगर कॉइल में फ्लो होने वाले करंट में कोई चेंज आ रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी भी चेंज होगी। अगर मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी चेंज हो रही है तो उससे जो फ्लक्स लिंक है वो भी चेंज होगा। अब जो फ्लक्स चेंज हुआ तो an EMF is induced in the coil, और इसी चेंजिंग फ्लक्स की वजह से एक ईएमएफ इंड्यूस होने लगेगा। In the coil apart from the original और main, an induced current also flows. इस तरह से हमने देखा कि जब भी क्या होगा कि किसी भी कॉइल के अंदर अगर मेन करंट फ्लो हो रहा है तो उसके अराउंड क्या हो जाती है, मैग्नेटिक फील्ड्स जनरेट हो जाती है। अब ये मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रही है कि इस करंट में अगर कोई चेंज आता है तो मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी में भी चेंज आएगा, इसकी वजह से लिंक होने वाले फ्लक्स में भी चेंज आएगा। अगर फ्लक्स चेंज हुआ तो इस कॉइल में मेन करंट के साथ साथ एक और करंट फ्लो होने लगेगा और उसी करंट को हम क्या कहेंगे, इंड्यूस्ड करंट। और ये जो प्रोसेस है वो कहलाएगी self induction. आइए हम इसे और अच्छे से समझते हैं। पिक्चर में देखेंगे आप तो आपको दिखाई दे रहे हैं दो पिक्चर्स, ए और बी। यहाँ पर आप देखें कि ऑन प्रेसिंग द की एक सर्किट मेंटेन किया है। यहाँ पर क्या हो रहा है कि जैसे ही हम इस सर्किट की की को प्रेस करेंगे, मतलब क्या होगा कि इसकी सर्किट में करंट फ्लो होने लगेगा। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक मेन करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, जिसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह से दिखाई गई है, ठीक। ये क्या हुआ, मेन करंट हुआ। अब यहाँ पर बता रहे हैं एक अपोजिट डायरेक्शन में इंड्यूस्ड करंट, ठीक है। इंड्यूस्ड करंट हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में ही फ्लो करेगा, मतलब जो डायरेक्शन होगी मेन करंट की उसके अपोजिट डायरेक्शन में इंड्यूस्ड करंट फ्लो होता है। It means कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो मेन करंट को अपोज करता है।
अब आप बी पिक्चर में देखें कि ऑन रिलीजिंग the key, जब आपने क्या किया, इस सर्किट को डिस्कनेक्ट कर दिया, तब आप देखेंगे कि मेन करंट जो है वो फ्लो होना बंद हुआ, तो इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन भी यहाँ पर आपको चेंज होती हुई दिखाई दे रही है। सो what आपको यहाँ से क्लियर हुआ होगा कि मेन करंट के अपोजिट डायरेक्शन में ही इंड्यूस्ड करंट फ्लो होता है। It means वो मेन करंट को अपोज करता है। Now the next is mutual induction. जैसे अभी आपने देखा self induction के बारे में, तो self induction में क्या हो रहा था कि अपने ही कॉइल के अंदर दो तरह के करंट फ्लो हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर हम बात करें mutual induction की, नाम से आपको समझ में आ रहा होगा म्यूचुअल मतलब यहाँ पर दो चीज़ों का इस्तेमाल होगा। आइए देखें क्या कहती है इसकी definition. When current flowing in an electric circuit is changed, an EMF is induced in the other circuit in its vicinity. This phenomena is called mutual induction. Other words में हम इसे समझें कि if two coils are placed near each other, मान लीजिए कि दो कॉइल को क्या किया है, आप आस थोड़े दूर पर, थोड़े डिस्टेंस पर प्लेस किया गया है, and the current flowing in one coil is changed. मान लीजिए ये एक कॉइल थी, प्राइमरी कॉइल कह देते हैं हम, इसे सेकेंडरी कॉइल बना देते हैं। क्या हो रहा है कि अगर प्राइमरी कॉइल में कोई करंट फ्लो हो रहा है और उस करंट में चेंज होने लगा, then an EMF is induced in the other coil. तो इस चेंजिंग करंट की वजह से इस कॉइल में भी एक ईएमएफ इंड्यूस होने लगेगा। This phenomena of electromagnetic induction is called mutual induction. Mutual मतलब कि दो चीज़ों की बात कर रहे हैं, यहाँ पर दो कॉइल्स की बात कर रहे हैं। तो यहाँ से आपको समझ में आया होगा कि अगर हमने दो कॉइल को नियर बाय प्लेस किया है, उसमें से अगर एक कॉइल में फ्लो होने वाले करंट में चेंज होता है तो उसके प्रभाव, उसके इफेक्ट में आकर दूसरी कॉइल में भी एक ईएमएफ जनरेट होता है और यही प्रोसेस जो है वो mutual induction कहलाती है। The coil in which current is changed is called the primary coil और दूसरी जो कॉइल है उसको हम कहेंगे सेकेंडरी कॉइल। Let's see, इसे हम इस तरह से समझ सकते हैं। यहाँ पर आपको दो पिक्चर्स दिखाई दे रहे हैं जिसमें हम mutual induction को समझेंगे। तो यहाँ पर हमने देखा कि एक आपके पास प्राइमरी कॉइल है और दूसरी सेकेंडरी कॉइल। जब प्राइमरी कॉइल में आप करंट को फ्लो करवाएँगे, करंट फ्लो होना स्टार्ट करेगा, मतलब ग्रेजुअली धीरे धीरे वो करंट इंक्रीज हो रहा है। चेंज इन करंट का मतलब यही होता है कि जैसे ही आप स्विच को ऑन करते हैं तो करंट सडनली उसकी मैक्सिमम वैल्यू तक नहीं पहुंचता, वो कैसे धीरे धीरे ग्रेजुअली इंक्रीज होता है। तो इंक्रीज इन करंट, फिर क्या होगा कि जब करंट अपनी मैक्सिमम वैल्यू तक पहुंच जाएगा और फिर आप क्या कर रहे हैं तो करंट स्टेशनरी फ्लो होने लगेगा, मतलब कि करंट में अब चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। दूसरा, आप जब जैसे ही आप स्विच को ऑफ करते हैं तो करंट सडनली अपनी ज़ीरो वैल्यू तक नहीं पहुंचता, वो, वो क्या करेगा, जिस तरह से धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा था उसी तरह स्लोली स्लोली वो डिक्रीज होगा। हालांकि ये जो फिनोमिना है वो बहुत ही ज़्यादा स्पीडली होता है, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत कम टाइम, उम, कंज्यूम करता है, तो इसे हम, अम, हम फील नहीं कर पाते हैं, लेकिन जो प्रोसेस होती है वो इसी तरह से होती है कि जब भी आप स्विच को ऑन करते हैं, इट मीन्स प्लग इन करेंगे तो करंट जीरो से फ्लो होना स्टार्ट होगा, तो उसके बाद वो मैं अपनी स्टेशनरी वैल्यू पर पहुँच जाएगा और जब भी आप स्विच को ऑफ करेंगे तो ग्रेजुअली मतलब धीरे धीरे वो क्या होगा, अपनी ज़ीरो की पोजीशन पर आएगा। तो चेंज इन करंट यही होता है कि मतलब जब मैक्सिमम वैल्यू पर पहुँच गया है तो करंट स्टेशनरी फ्लो कर रहा है, लेकिन जब इंक्रीज इन करंट और डिक्रीज इन करंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, चेंज इन द करंट. यहाँ पर हम उसी की बात कर रहे हैं कि एक प्राइमरी कॉइल है और एक सेकेंडरी कॉइल। प्राइमरी कॉइल का आपने प्लग इन किया, मतलब कि यहाँ पर करंट फ्लो होना स्टार्ट हुआ, इंक्रीज इन करंट है ना, इंक्रीज इन करंट मतलब चेंज इन करंट, उसकी वजह से फ्लक्स चेंज होगा। फ्लक्स जब चेंज होगा तो आप देखेंगे कि जो सेकेंडरी कॉइल है उसमें भी एक करंट इंड्यूस होना स्टार्ट होगा। लेकिन आप यहाँ पर एक और चीज़ देख पा रहे हैं कि जो प्राइमरी कॉइल में करंट फ्लो हो रहा है उसकी डायरेक्शन और सेकेंडरी कॉइल में फ्लो होने वाले करंट की डायरेक्शन आपको अपोजिट दिखाई दे रही है। This is the induced current जिसको आप गैल्वेनोमीटर की हेल्प से डिटेक्ट कर सकते हैं। कैसे कि जब भी इसमें करंट इंक्रीज होगा, चेंज होगा, तो आपकी जो गैल्वेनोमीटर की नीडल है वो क्या होगी, डिफ्लेक्ट होना स्टार्ट होगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसी करंट को क्या कहा है, इंड्यूस्ड करंट कहा है। दूसरी तरफ आप देखो कि बी में आपको दिखाई दे रहा है कि ऑन रिलीजिंग द की, जैसे ही आपने क्या किया, की को रिलीज किया, इट मीन्स करंट क्या होगा, अब डिक्रीज होना स्टार्ट हुआ है ना, करंट की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, इस तरफ होगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो गैल्वेनोमीटर है वो अब आपको लेफ्ट साइड में डिफ्लेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब कि करंट की डायरेक्शन क्या है यहाँ पर इसके प्राइमरी कॉइल के अपोजिट है। So this is the induced current जो कि मेन करंट के फ्लो की डायरेक्शन के अपोजिट हो। Now here are some differences between self induction and mutual induction. देखें हम यहाँ पर self induction क्या होता है। When the current flowing in a coil is changed, induced current is produced in the coil itself. यहाँ पर ये वर्ड को आपको ध्यान रखना है कि self induction में क्या होता है, उसी कॉइल की बात कर रहे हैं हम कि अगर किसी कॉइल में करंट फ्लो हो रहा है और वो करंट चेंज होता है तो उसके अंदर खुद उसी कॉइल के अंदर एक इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस हो जाता है। इस फिनोमिना को हम कहते हैं self induction. Mutual induction में क्या होता है, when the current flowing in a coil is changed, induced current is produced in the other coil. यहाँ पर क्या ध्यान देना है आपको, self induction itself खुद उसी कॉइल में होगा और mutual induction दूसरी कॉइल में होगा। This phenomena is called the mutual induction. इसे हम mutual induction कहेंगे। Self induction, in self induction the induced current directly affects the main current of the coil. यहाँ पर आपने देखा कि जब एक ही करंट के अं-, एक ही कॉइल के अंदर करंट फ्लो हो रहे दो तरह के, अपोजिट डायरेक्शन में, तो ऑब्वियसली एक दूसरे को इफेक्ट करेंगे। mutual induction में क्या होता है कि induced current flows in the other coil, therefore it does not directly affect the main current. यहाँ पर दो कॉइल में करंट फ्लो हो रहा है ना, तो अगर इसमें कोई करंट फ्लो हो भी रहा है तो वो मेन कॉइल के करंट को डायरेक्टली इफेक्ट नहीं करेगा। Now for self induction only one coil is needed. Obviously कि एक ही कॉइल के करंट की बात कर रहे थे तो एक ही कॉइल की ज़रूरत पड़ेगी। mutual induction के लिए हमें दो कॉइल्स की ज़रूरत पड़ती है, एक प्राइमरी और दूसरी secondary. So these were the small differences between self induction and mutual induction. I hope you have understood. Thanks for watching the video.